ग्रैम मंत्री अमित चाह ओडिसा में मौजूद है जन्सभा को संबोदित कर रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं सुनिया ज़रा नरेंद्र मोदी जी ने किया है अभी अभी जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ था जी ट्वेंटी सम्मेलन में नरेंद्र मोदी जी एक जगें खड़े रहे कर पूरे दुनिया के नेताओं का स्वागत करते थे इसके पीछे कौन सी तस्वीर थी मालूम है आपको मालूम है अरे नई है मैं बताता हूँ मोदी जी ने वहाँ पूरे देश में से अपने सुर्य मंदिर कोणा की तस्वीर को लगा कर ओरिशा को गवरव दिला है मोदी जी ने पाई का संग्राम का सनमान किया पाई का सनमान में सिक्का और डाग टिकीट करा और भायो बेनो मुझे बताओ एक दीजेडी सरकार ओडिस्टा के गवरों का दिन पति दिन अपमान कर रही मुझे बताओ ओडिस्टा का सासन ओडिया में चलना चाहिए या तमील में चलना चाहिए जोर से बलाओ भायो बेनो आस्ता और सुरद्धा का केंडर पूरे देश और दुनिया में जिनके करोड़ों भक्ते बगण जगनाथ के मंदिर के सभी द्वार खोले नहीं जाते हैं परिक्रगमा के नाम पर इसको परियतन मंदिर में बदलने का काम किया है और जगनाथ के मंदिर को अपमानीत करने का काम हो रहा है भाईो बेनो आज मैं यहां कह कर जाता हूं सालों से और या जंतार करोड़ों जगनाथ बग्त रत्न बंदार का चाबी का रहस्य पूछ रहे हैं मुझे बताओ इसको सारवजनिक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए मैं आग नविन बाबी को के में आया हूं नविन बाबो रत्न बंदार की ओरिजिनल चाबिया कहा है वो ओडिस्टा की जनता जानना चाहती है डूप्लिकेट चाबिया किस ने बनाई डूप्लिकेट चाबी से रत्न बंदार खोला गया या नहीं खोला गया और जाच आयोग की रिपोर्ट को नविन सरकार क्यों दबा कर बैठी है उसको सारवजनिक करिए मैं आपको कहता हूँ भाईो बेनो भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनाईए जाच आयोग की रिपोर्ट को एक महिने के अंदर हम सारवजनिक करने का काम करेंगे भाईो बेनो ये पचीश वर्ष जो है और इसा के विकास के लोश्ट ये पचीश सावे और इसा को पचास साल पीछे धकेल दिया है मैं आज कहना जाता हूँ पस्चिमिक शेत्र के साथ और इसा सरकार ने सोतेला विहवार किया है आज भी और इसा में 27 लाग परिवारों के पास पक्का घर नहीं है 19 में मोदी जी ने योगना सुरू करने से पहले सिर्फ साड़े तीन टका लोगों के घर में नल से जल था आज भी 26 लाग लोगों के घर में नल से जल नहीं है आप भाजपा सरकार बना दो एक ही साल में 21 लाग परिवारों को नल से जल देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी को सब्सक्राइब